नमस्कार मित्रों, Guru Ayurveda में आपका स्वागत है। चाहे मौसम के कारण हो या कई लोगों को हमेशा ही खाज, खुजली, फोड़े, फुंसी होते ही रहते हैं। इसके लिए अगर तो आपके खाज, खुजली या फोड़े या फुंसी हो रहे हैं तो आप केवल शहद लगाएंगे, उससे ही ठीक हो जाएगा। लेकिन अगर खुजली उसमें है तो शहद लगाने पर कुछ समय के लिए खुजली आपकी तेज़ हो जाएगी। घबराने की जरूरत नहीं है, लेकिन ठीक जल्दी हो जाएगा। अगर खुजली में जलन ज़्यादा आपको हो रही हो तो मुलहठी और नागर मोथा बराबर मात्रा में ले करके उसको पानी में उबाल लीजिए और ठंडा होने के बाद किसी मुलायम कपड़े में डुबा करके उस जगह में आप लगाइए। इससे आपको जलन में बड़ी शांति मिलेगी। अगर मान लो कोई ऐसी खाज खुजली या फोड़ा फुंसी है जो फट भी गया हो तो वहाँ पर आप हल्दी लगा सकते हैं, चाहे तेल में मिला करके। अगर नारियल तेल में कपूर डाल के मिला के लगाएं तो अति उत्तम होगा। अथवा आप जो है हल्दी में लहसुन और प्याज पीस करके मिला करके अगर लगाते हैं तो उसको लगा के अधिक समय तक रखने नहीं देना है। लगाने के बाद ज़्यादा से ज़्यादा 2-4 मिनट के अंदर में उसको साफ पोंछ लेना है किसी कपड़े से। और अगर लगा के छोड़ देंगे तो आपको तकलीफ़ ज़्यादा हो जाएगी, जख्म भी हो सकता है। नारियल का तेल शरीर को बड़ा मुलायम करने वाला होता है। अगर आप केवल नारियल तेल में कपूर मिला करके लगाते हैं, इससे भी आपके खाज, खुजली या फुंसियाँ इत्यादि में फोड़े में बड़ा लाभ मिलेगा। एलोवेरा, जिसको घृत कुमारी बोलते हैं, उसमें हल्दी मिला करके अगर आप उसका लेप लगाते हैं और ज़्यादा प्रॉब्लम है तो उस लेप में रुई रख के पट्टी भी बांध सकते हैं, कोई नुकसान की बात नहीं है। उससे भी आपका फोड़ा भी होगा तो भी बड़ा लाभ करेगा। तुलसी का रस आप ले करके उसका भी लेप लगाएंगे तो लगेगा ज़रूर, थोड़ा सा चिनचिनाएगा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा बर्दाश्त कर लीजिएगा, जल्दी ठीक हो जाएगा। खाने का सोडा और नमक ये दोनों मिला करके थोड़ा सा पानी डाल करके पेस्ट टाइप का बना लीजिए और आप लगा लीजिए जहाँ पर विशेष आपको खुजली या आपको फुंसियाँ या फोड़े हों। और लगाने के बाद 15 मिनट 10 मिनट इससे ऊपर मत रखिएगा, तुरंत उसको साफ कर दीजिएगा। इससे भी आपके फोड़े फुंसी इत्यादि जो हैं वो बिल्कुल सही हो जाएगा। चाहे वो एक्जिमा हो, चाहे सफ़ेद दाग हो या असाध्य दाद हो, किसी भी प्रकार का एक्जिमा हो, चर्म रोग हो, आप संपर्क कर सकते हैं और स्वास्थ्य लाभ प्राप्त कर सकते हैं। और किसी बीमारी के बारे में जानना हो तो आप हमारे Guru Ayurveda से संपर्क कर सकते हैं। जय हिंद।